हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Infinix zero thirty Android mobile phone में अगर आपके व्हाट्सएप की incoming call अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है ना, तो इस प्रॉब्लम को आपको सॉल्व कैसे करनी है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी दे, देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके व्हाट्सएप की कॉल अगर स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना क्या है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। फोन को रीस्टार्ट करने के लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको थोड़ी देर तक उंगली से दबा के रखना है, तो आपकी स्क्रीन के सामने ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है, देखिए कभी भी आप अपने व्हाट्सएप पे जब भी, भी incoming call रिसीव करते हैं तो आपके मोबाइल फोन का इंटरनेट आपका चालू रहना चाहिए, ठीक है। और अगर आप किसी को व्हाट्सएप पे कॉल कर रहे हैं तो जिस अदर पर्सन को आप कॉल कर रहे हैं तो उसका भी इंटरनेट चालू रहना चाहिए, ठीक है ना। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने व्हाट्सएप को रीसेट करना है, यानी कि व्हाट्सएप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए अगर आप अपने व्हाट्सएप को उंगली से थोड़ी देर तक दबा के रखेंगे तो आपका एक छोटा सा पेज ओपन हो जाएगा इस तरीके का। इसमें आपको ऐप इन्फो लिखा हुआ मिलेगा या फिर सर्कल के अंदर जो आई बटन है इसे टैप करना है, आपका व्हाट्सएप का पेज ओपन होगा। इसमें आपको नीचे स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। इसके अंदर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक तो क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको इसे पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद आपको इसे क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। आपका एक पेज ओपन होगा डिलीट ऐप डेटा का, इसमें आपको ओके पे टैप करना है। आपका ये जो डेटा और ये जो कैच है इन दोनों के सामने वाला डेटा ये आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको अपना ये व्हाट्सएप जो है रीसेट कर देना है, जिससे आपके व्हाट्सएप की कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर कभी अपडेट आता है तो कभी कभार पता नहीं लगता कि फोन में अपडेट आया हुआ है, ठीक है। तो मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट ना होने की वजह से भी हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम के अंदर कुछ कमियां आने लगती है। तो आपके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए सबसे पहले आपको फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद आपको फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है, इसके अंदर आपको ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको ये ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है, यहाँ पर आपको इसे कंटिन्यू पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके व्हाट्सएप की जो कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस करना ही है कि आपको जो है ना अपने व्हाट्सएप को भी अपडेट कर लेना है अगर ये अपडेट नहीं है तो, ठीक है। इसके लिए आपको मोबाइल फोन का प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर में आपको सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। सर्च बार पे टैप कीजिए, यहाँ पर आपको सर्च बार में लिखना है व्हाट्सएप, व्हाट्सएप लिख के सर्च करना है। अगर आपको व्हाट्सएप के सामने यहाँ पे अपडेट अगर लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे अपडेट पे टैप करके अपने व्हाट्सएप को भी अपडेट कर लेना है। दोस्तों होता क्या है कि व्हाट्सएप अगर हमारा अपडेट नहीं होता है ना तो व्हाट्सएप अपडेट अपडेट ना होने की वजह से भी हमारे व्हाट्सएप के अंदर कुछ छोटी मोटी कमियां आने लगती है, तो आपको अपने व्हाट्सएप को भी अपडेट करके रखना है अगर अपडेट नहीं है तो, ठीक है।
अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट कर देना है, अदरवाइज फोन को रीसेट करने की जरूरत नहीं है। फोन को रीसेट करने के लिए आप फोन का सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। सेटिंग पेज के अंदर आपको है ना सबसे नीचे की साइड इस सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की जो व्हाट्सएप की कॉल स्क्रीन के ऊपर शो नहीं होती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले आपको दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात आपको ये ध्यान रखनी है, आपके मोबाइल फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे तो इससे आपके व्हाट्सएप की जो कॉल स्क्रीन पे शो नहीं होती है ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।